गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे पाठ सात, एक अनेक। हमारा पाठ का नाम है बच्चों, एक अनेक। तो बच्चों, सबसे पहले देखिए क्या करना है। देखो, पढ़ो और समझो। देखो, पढ़ो और समझो। ये क्या है बच्चों? एक। ये क्या है हमारा? एक। और ये है अनेक। अनेक। पहले बच्चों, आप लोग चित्र देखिए और उसके बाद पढ़िए, फिर मैं समझाती हूँ कि एक और अनेक क्या है। ये क्या है बच्चों? तोता। एक तोता बैठा हुआ है तो यहाँ क्या लिखा है बच्चों? तोता। यहाँ लिखे हैं तोते। तोते का मतलब होता है बच्चों, एक मतलब होता है एक तोता। तोते मतलब एक से ज़्यादा, जैसे दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं, आठ हो सकते हैं, मतलब एक से ज़्यादा है, तभी ये हुए अनेक। यहाँ क्या है देखिए बच्चों, एक तितली की चित्र है, तो यहाँ क्या लिखा है इसलिए तितली, यहाँ लिखा है तितलियाँ। तितलियाँ मतलब फिर मैंने जैसा अभी कहा कि एक से ज़्यादा, तो ये हुए तितलियाँ। यहाँ है बच्चों चिड़िया, क्या है? चिड़िया। यहाँ चिड़िया। देखिए बच्चों, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ जब चिड़िया हम लोग लिख रहे हैं तो हमारी जो उच्चारण हो रही है या हम लोग जो लिख रहे हैं वो एक जैसा ही लग रहा है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक फ़र्क है कि यहाँ पे चौ में छोटी की मात्रा, रौ में छोटी की मात्रा, य में आ की मात्रा है। लेकिन जब हम लोग चिड़िया लिख रहे हैं, मतलब अनेक में लिख रहे हैं, तो हम लोग क्या लिख रहे हैं? चौ में छोटी की मात्रा, रौ में छोटी की मात्रा, य में आ की मात्रा, और ऊपर हम लोग क्या दे रहे हैं बच्चों? तो चंद्र बिंदु दे रहे हैं। इसका मतलब ये बहुवचन में चले गए। हमारा दूसरा है, आखिरी है गुब्बारा। क्या है बच्चों? गुब्बारा। और ये है गुब्बारे। क्या है? गुब्बारे। मतलब गुब्बारा मतलब एक गुब्बारा और गुब्बारे मतलब एक से ज़्यादा। अब देखिए बच्चों क्या है, हम लोग जानेंगे कि एक और अनेक का बोध कराने वाले शब्द वचन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बच्चों? वचन कहलाते हैं। जैसे देखिए बच्चों, यहाँ उदाहरण स्वरूप आप लोगों के कई सारे एक वचन का दिए हुए हैं, यहाँ अनेक दिए हुए हैं। जैसे देखिए बच्चों, यहाँ क्या है? लड़का। यहाँ क्या है? लड़का। लड़का का अनेक रूप क्या होता है? लड़के। बस्ता। बस्ता, बस्ता मतलब आप लोग जानते ही हो, मैंने बोला था एक बार पाठ में, मैंने पढ़ाया था बस्ता भारी मतलब बैग, बस्ते मतलब एक से ज़्यादा। उसी प्रकार यहाँ पे क्या है? गमला। क्या है बच्चों? गमला। यहाँ गमले। उस फिर है मुर्गा, मुर्गे। आँख, आंखें। आँख मतलब एक आँख और आंखें मतलब एक से ज़्यादा। उसी प्रकार है कलम, कलमे और रात, रातें। रात रातें का मतलब होता है बच्चों, रात मतलब क्या होता है? एक रात। वो एक रात नहीं सोया, उसने कई रातें नहीं सोई, मतलब बहुत सारी रातें, एक दो पाँच सात, कई रातें। ठीक है बच्चों।
उसी प्रकार यहाँ देखिए क्या है, कुर्सी, कुर्सियाँ। अगर कोई बोलेगा वहाँ पे एक कुर्सी रखी है, मतलब हमें क्या पता चलेगा कि एक कुर्सी रखी हुई है। और अगर हम लोग कुर्सियाँ बोलते हैं तो हमें पता चलेगा यानी एक से ज़्यादा है। मुर्गी, मुर्गियाँ, गाड़ी, गाड़ियाँ, गुड़िया, गुड़िया। यहाँ भी देखिए बच्चों, यहाँ देखिए यह है, यहाँ पर भी य में आ की मात्रा। यहाँ हम लोग चंद्रबिंदु का प्रयोग जब कर रहे हैं तब हमें पता चल रहा है कि ये बहुवचन है, एक से अधिक है, अनेक हैं। यहाँ है चूहिया। फिर देखिए जहाँ पे य रहता है वहाँ पे हम लोग य लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे चंद्रबिंदु दे देंगे। ठीक है बच्चों, डिबिया, डिबिया, य, माला, मालाएं। ठीक है, तो ये हमारे हुए एक वचन और एक अनेक। अब देखिए बच्चों, हम लोग आगे देखेंगे पाठ में और कई उदाहरण आप लोगों के दिए गए हैं, उसको देखिए बच्चों। देखिए अब यहाँ पे है आप लोगों के उदाहरण के लिए आप लोगों के और कई कुछ दिए गए हैं। ये एक है, क्या है, ये एक है तो अनेक क्या होगा, ये एक है तो अनेक क्या होगा। ठीक है, तो मतलब जैसे देखिए यहाँ क्या है, तोता, तो हम लोग क्या लिखेंगे, तोते। क्या होता है बच्चों, तोते। लड़का, लड़का का लड़के, घड़ा, घड़े, आँख, आँखें, तितली, तितलियाँ। ठीक है, अब देखिए बच्चों, चिड़िया उड़ रही है, चिड़िया, यहाँ देखिए चंद्रबिंदु का प्रयोग किया जा रहा है, चिड़िया दाना चुग रही है। चिड़िया क्या कर रही है, चिड़िया दाना चुग रही है। आगे देखिए क्या है, लड़का, लड़का रो रहा है। लड़का क्या कर रहा है, रो रहा है। यहाँ देखिए चित्र में है लड़का, लड़का का अनेक होता है लड़के, लेकिन यहाँ पे चित्र में क्या दिया है बच्चों, लड़कियाँ। तो हम लोग लिखेंगे लड़कियाँ हंस रही है। क्या कर रही है लड़कियाँ, हंस रही है। यहाँ देखिए ऊपर यहाँ पे है केला हरा है। केला क्या है बच्चों, हरा है। केले पके और पीले हैं, केले पके और पीले हैं। एक और अनेक के उचित जोड़े बनाएं। एक और अनेक के उचित जोड़े, मतलब एक के साथ जो उचित होगा उसी का करना। जैसे देखिए बच्चों यहाँ कलम लिखा हुआ है, यहाँ क्या लिखा है बच्चों, कलम। यहाँ कलमे। उसी प्रकार यहाँ क्या है, मुर्गा। हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, मुर्गा, मुर्गा। हम लोग लिखेंगे मुर्गा, तो इसका क्या होगा, मुर्गी, मुर्गे लिखेंगे। मुर्गा का क्या होता है, मुर्गे। गौ में एक ही मात्रा हो गया मुर्गे। फिर है नदी, क्या लिखेंगे बच्चों, नदी, नदी। नदी का क्या होगा, नदियाँ, नदियाँ। फिर है हमारा घोड़े, क्या लिखेंगे बच्चों, घोड़े।
सॉरी, यहाँ घोड़ा लिखेंगे, घोड़े वहाँ पे अनेक में होगा, यहाँ हम लोग लिखेंगे घोड़ा। क्या लिखेंगे बच्चों? घोड़ा। घोड़ा। सॉरी बच्चों, हम लोग लिखेंगे यहाँ पे घोड़ा। घोड़ा का क्या होगा? घोड़े। ठीक है, यहाँ घोड़े, घोड़ा का घोड़े। फिर लिखेंगे लड़का। क्या लिखेंगे? लड़का। लड़का का क्या होगा? लड़के। फिर पत्ता, पत्ते। पत्ता का क्या होता है बच्चों? पत्ते। फिर है हमारा लास्ट में लिखेंगे रात। रात का हम लोग क्या लिखेंगे? रातें। रातें। ठीक है बच्चों, तो ये हमारे एक हुए, ये अनेक रूप हुए। ये क्या हुए बच्चों? एक और ये अनेक हुए। अब देखिए बच्चों, अब आपके पुस्तक में कुछ और चित्र दिए हुए हैं। चित्रों को देख के आप लोगों को बताना है कौन सा एक है, कौन सा क्या उसका अनेक रूप होता है। चित्र को ध्यानपूर्वक देख के आप लोगों को बताना है एक और अनेक। यहाँ क्या बच्चों? ताला। क्या है? ताला। तो ताला का अनेक रूप क्या होता है? ताले, केले। तो यहाँ पे एक रूप लिखना है, एक। तो क्या होगा? केला। गुब्बारे, मतलब यहाँ पे आप लोगों का अनेक रूप लिखे हैं तो यहाँ गुब्बारा लिखना है। हाँ, और यहाँ पे क्या लिखा है बच्चों? पत्ता, सॉरी पतंग। पतंग का हम लोग क्या लिखेंगे? पतंगे। सब्जियां, सब्जी। किताब, किताबें। गुड़िया, देखिए यहाँ चंद्र बिंदु है मतलब बहुवचन, तो हम लोग यहाँ गुड़िया लिखेंगे। टहनी, टहनिया। क्या लिखेंगे? टहनी, टहनिया। तो बच्चों आप लोगों को क्या है कि एक का अनेक रूप लिखना है। जहाँ पे यहाँ पे कहीं कहीं पे आप लोगों का अनेक रूप लिखा हुआ उसको एक रूप लिखना है, मतलब बहुवचन में लिखा हुआ है उसी को आप लोगों को एक वचन में लिखना। एक वचन और बहुवचन क्या होता है बच्चों? एक वचन मतलब हम लोगों को पता चलेगा कि एक वचन का मतलब होता है एक वस्तु के बारे में, एक चीज के बारे में बोला जा रहा है। बहुवचन मतलब उसका अनेक, अनेक रूप को हम लोग कहते हैं।
अब देखिए बच्चों, एक का अनेक से मिलाओ और वाक्य पूरा करो। यहाँ चूहा है, क्या है? यहाँ चूहा है। तो हम लोग किसको करेंगे यहाँ पे? यहाँ चूहे हैं। क्या है बच्चों? यहाँ चूहे हैं। मैं फिर कह रही हूँ, यहाँ चूहा है। क्या है? यहाँ चूहा है और यहाँ चूहे हैं। <coughs> सॉरी, यहाँ कुत्ता है। क्या है? यहाँ कुत्ता है, यहाँ कुत्ते हैं। मतलब क्या है? एक से ज़्यादा हुए, एक से ये ज़्यादा रूप हुए। यहाँ गिलहरी है। क्या है? यहाँ गिलहरी है। यहाँ गिलहरियाँ हैं। क्या है बच्चों? यहाँ गिलहरियाँ हैं। अब आगे, यहाँ तितली है, तो यहाँ तितलियाँ हैं। क्या है? तितलियाँ। तितलियाँ का जब हम लोग बता रहे हैं, बोल रहे हैं, तो पता चल रहा है <clears throat> कि एक से ज़्यादा रूप है। तो बच्चों <coughs> सॉरी, जब बच्चों हम लोग लिखते हैं, बोलते हैं, तो हम जब बोलते हैं मान लो कि कलम, हम क्या बोल रहे हैं? कलम। तो कलम का मतलब हुआ कि एक कलम है। जब हम लोग बोलेंगे कलमे तो मतलब एक से ज़्यादा, एक अनेक। एक मतलब ये देखिए एक हुआ और ये क्या आ गया? <coughs> सॉरी, ये अनेक हुआ। ये एक मतलब कलम, कलमे, एक से ज़्यादा। तो बच्चों <clears throat> हम लोग इस पाठ के माध्यम से जाने कि एक और अनेक रूप। एक और अनेक को हम लोग बोलते हैं कि एक वचन, जैसे यहाँ पे बोला जा रहा है बच्चों, मैं आप लोगों को फिर से एक बार समझा रही हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिए कि एक और अनेक का बोध कराने वाले शब्द को वचन कहते हैं। एक और अनेक का <coughs> बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं बच्चों? वचन कहते हैं। अब देखिए वचन के कितने रूप होते हैं? <coughs> सॉरी, वचन के दो रूप होते हैं, एक वचन, बहुवचन। एक वचन किसे कहते हैं बच्चों? शब्द के जिस रूप से हमें किसी वस्तु के एक का होने का पता चले, हम लोग उसे क्या कहते हैं? एक वचन कहते हैं। और बहुवचन किसे कहते हैं बच्चों? जिससे हमें एक से ज़्यादा होने का पता चले। मतलब जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि <clears throat> लड़का, लड़का हमारा कौन सा वचन में आता है? एक वचन में आता है। लेकिन जब हम लोग लड़के बोलते हैं तो बहुवचन हो जाता है, मतलब अनेक रूप हो जाते हैं। अगर आपको कोई कहे कि <coughs> सॉरी, अगर कोई कहे कि वहाँ पे लड़का है, तो हमें पता चलेगा कि वहाँ पे एक लड़का खड़ा है, एक लड़का खड़ा है। लेकिन जब हम लोग बोलेंगे कि वहाँ पे लड़के खड़े हैं, लड़के खड़े हैं का मतलब क्या होगा बच्चों? कि वहाँ पे एक से ज़्यादा है। जैसे कोई बोलेगा कि वहाँ पे <clears throat> एक लड़की है या वहाँ पे लड़की खड़ी है, मतलब वहाँ पे <coughs> तो हमें पता चलेगा कि वहाँ पे लड़की खड़ी है मतलब एक लड़की खड़ी है। लेकिन जब हम लोग बोलेंगे कि वहाँ पे लड़कियाँ खड़ी हैं, वहाँ पे लड़कियाँ विद्यालय जा रही है मतलब कई सारी लड़कियाँ जा रही है, एक से ज़्यादा जा रही है। लेकिन जब हम लोग बोलेंगे लड़की विद्यालय जा रही है, लड़की स्कूल जा रही है, लड़की कॉलेज जा रही है, तब क्या पता चलेगा कि एक लड़की जा रही है। <clears throat> लेकिन जब बोलेंगे लड़कियाँ कॉलेज जा रही है, लड़कियाँ विद्यालय जा रही है तो जब हम लोग ऐसे बोलेंगे कि लड़कियाँ, तब मतलब होगा कि एक से वो ज़्यादा रूप हुआ। जैसे मैंने कहा, अभी देखिए आप लोग उदाहरण में देखिए कि बस्ता बस्ता का मतलब होता है कि बस्ता, एक बस्ता रखा हुआ है, एक बस्ता है, लेकिन बस्ते जब बोल रहे तो क्या पता चल रहा है कि एक से ज़्यादा। जैसे देखिए बच्चों, आप लोगों को सबसे शुरू में चित्र के माध्यम से आप लोगों को समझाया गया है कि एक और अनेक का रूप। जैसे देखिए यहाँ पे क्या है, तोता तोता जब बोल रहे हैं तो एक में आ रहा है और आप लोगों को चित्र में भी समझाया जा रहा है कि ये एक तोता है, लेकिन जब अनेक में हम लोग बोल रहे तोते और लिख रहे हैं तोते, यहाँ आप लोगों को सबसे शुरू में चित्र के माध्यम से समझाया गया है। तो अगर आप लोगों को यहाँ बोला जा रहा है कि तोते, तब आप लोगों को पता चलेगा कि तोते का मतलब आप लोग एक अंदाज़ा लगा सकते हो, हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तोते बोला जा रहा है कि तोते का मतलब है कि एक से ज़्यादा है, कई हो सकते हैं, दस हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं, लेकिन एक से ज़्यादा है, क्योंकि हम लोग तोते लिख रहे हैं। इसीलिए आप लोगों को चित्र में, शुरू में आप लोगों को चित्र के माध्यम से समझाया गया। जैसे यहाँ पे है तितली, अगर हम बोलेंगे कि देखो तितली, तो आप लोगों को लगेगा कि हाँ तितली मतलब मैम बोल रही हैं यानी एक तितली है। लेकिन जब बोलेंगे तितलियाँ, बच्चों देखो क्या तितलियाँ कितनी सुंदर तितलियाँ हैं, यानी बहुत एक से ज़्यादा है, ये दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं, छः हो सकते हैं, मतलब वो एक से ज़्यादा हुए। <clears throat> यहाँ उसी प्रकार यहाँ पे और <coughs> सॉरी बच्चों, तो यहाँ पे जैसे तितली है तो तितलियाँ आप लोगों को मैंने बताया, लेकिन बच्चों एक चीज़ को मैं फिर से दोहरा रही हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिए, बात को अच्छी तरह से सुनिएगा। जैसे देखिए बच्चों, जहाँ पे य रहता है वहाँ पे हम लोग बहुवचन जब लिखते हैं या अनेक रूप लिखते हैं, वहाँ पर भी या, य में आ की मात्रा ही होता है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, ऊपर में चंद्रबिंदु दे देते हैं, तो हमें पता चलता है कि ये बहुवचन है, मतलब एक से ज़्यादा रूप है ये। <clears throat> हम लोग जब लिखेंगे तो हमारा एक ही होगा, हम लोग का उच्चारण भी एक होगा, लेकिन हम लोग लिखते समय चंद्रबिंदु का प्रयोग करते हैं, तब हमें पता चलता है कि ये एक नहीं है, ये अनेक है। तो बच्चों इस पाठ के माध्यम से हम लोगों ने आज हम लोग सीखे एक और अनेक। हम लोग आज इस पाठ के माध्यम से क्या सीखे बच्चों, एक अनेक। और एक चीज़ और मैं दोहरा रही हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिए <clears throat> कि एक और अनेक का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं, वचन कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, वचन कहते हैं। वचन का अगर आपसे कोई पूछे कि वचन के कितने रूप होते हैं, बताइए तो वचन के कितने रूप होते हैं, तो वचन के दो रूप होते हैं। क्या क्या, <clears throat> एक वचन और बहुवचन। क्या क्या होता है बच्चों? एक वचन और बहुवचन। एक वचन किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से हमें किसी वस्तु का एक का होने का पता चलता है, किसी चीज़ का एक का होने का, किसी चीज़ का एक का होने का पता चलता है, तब हम उसको क्या बोलते हैं? एक वचन। और हमें शब्द के जिस रूप से मतलब एक से ज़्यादा वस्तु या किसी भी चीज़ का एक से ज़्यादा होने का पता चलता तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? बहुवचन। लेकिन अभी आप लोग फ़िलहाल यही जानिए कि एक और अनेक का बोध कराने वाले शब्द को हम लोग क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। तो इस पाठ के माध्यम से हम लोग आज एक और अनेक जाने। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।